खाने की एक सो परते, दस मिनट की मस्ती और तीन कूल हीरोज, यह सब बारावड़ा चुनौती में है, यह काफी दिल्चस्प होगा, आईए देखते हैं बस एक ट्विक्स, बहुत कम है, लेकिन अभी भी कुछ नहीं से तो बहतर है, चलो इसे खा लेती हूँ लगता है, वो बहुत भूकी है, अरे सावधान, तुमने मुझे सीधे माथी पर मारा और अगर तुम मुझे और तंग करती हो, तुम इसे फिर से करूँगी, मेरे पास एक आईडिया है, देखो मुझे डर लग रहा है, अमारा दूर रख दो, चिंता मत करो, मुझे ये ट्विक्स को काटने के लिए जर्वत है सावधान, क्रम्स हर जगह उड़े है, बस मैं लगभग पूरा कर चुकी हूँ अब बस आखिरी टुकड़ा काटना बचा है, अब चॉकलेट खाना ज़्यादा सुविधा जर्णक होगा तुमने हमें पूरा गंदा कर दिया है, देखो, ओ, मुझे माफ कर दो, ये गल्ती से हुआ, मेरा मतलब यह नहीं था देखो, मैंने कितना अच्छा किया है, ज्यादा चॉकलेट लग रहा है, दो टुकड़े थे और अब दस है, बहुत अच्छा ओ, नहीं, मैंने चाहती कि ट्विक्स ख़त्म हो, ये तो होना ही था, लेकिन हर चीज के अपने फायदे हैं, अब मैं खुद को दरो ताजा कर सकती हूँ, इतने सारे रैपर्स है, मुझे तुरन धर्टाना होगा मा, तुमने अच्छा किया, धन्यवाद, अब मैं एकी बार में सब कुछ खा सकती हूँ, और मुझे कोई नहीं रोकेगा, कितना स्वाधिस्ट है, अच्छी बात है कि मेरे पास अभी भी बहुत सारे बार्स है, लेकिन तुम्हें बेबी बुदिल की जरुरत क्यों है, आह, यहां, बड़ियां कॉंबिनीशन है, मैं भी पीना चाहती हूँ, कभी और, अभी मेरी बारी है, मुझे पहले से ही पता है कि इतनी चॉकलिट का क्या करना है, सबसे पहले सभी रैपरों को हटा देती हूँ, वा, तुमने इसे किस तर से किया, यह बहुत अच्छा था, अब टावर का निर्मान शुरू करते हैं, ऐसा करने के लिए मुझे एक स्पैचूला और मीठा सिमेंट चाहिए, यानि न्यूटेला, वा, बहुत स्वाजिश खुशबू आ रही है, मुझे यकीन है कि न्यूट कितनी मजबूती से एक साथ रखता है, बहुत कम बचा है, उपर एक आखिरी टच, आरे वा, कितनी उची टावर है, हमेसे खाना चाहिए, अरे, मेरे टावर हिल क्यो रहा है, तुम क्या कर रही हो, यह गिरने वाला है, तु रंत रुको, मैंने कहां रुको, आरे नहीं, ओ, ऐसा लगता है, मुझे उसकी बाद सुननी चाहिए थी, अम मैं तुमसे बदला लेकर रहूंगी, माफ करना हम अपने आपको रोग नहीं पाए, यह अच्छा है कि मैंने हेलमेट लगाया थी, और चोट नहीं लगी, वा, गमी आखे, मैं अपनी हिसे से खुश नहीं हूँ, कि मैं लेक आख है, किसी को फिर से सबसे चोटा हिसा मिल गया, मुझ पर हसना बंद करो, यह फनी कुछ भी नहीं है, मैं मजाब कर रही थी, तुम्हें मेरे चेरे पर मारना नहीं चाहिए था, अच्छा मैं तुमसे बदला लूँगी, आओ देखे कि क्या तुम्हें यह प् आख है, कितना बुरा, मैं इसी नहीं देख सकती, क्या हो रहा है, तुमने मुझ पर अपनी आख क्यो फै की, ओ, ऐसा लगता है कि स्थिती नेंतरन से बाहर हो गई है, मदद करो, मेरा दाम खुट रहा है, मैं सास नहीं ले पारी हूँ, खाने का समय हो गया है, यह रुप से यसे पसंद करोगी, बहुत बुरा कि मेरे पास और कुछ नहीं है, तो फिर अब मेरी बारी है, आसा है कि मुझे भी यह पसंद आएगा, अरे हाँ, यह स्वादिस्ट है, मुझे गमी पसंद है, तुम हाथ कहा लगा रही हो, यह मेरा हिसा है, सभी सौ आखे मेरी ह है, वो कितने कोमल और मीठे है, बहुत अच्छा, सब कुछ जो मुझे पसंद है, मैं रूपना नहीं चाहती, क्या तुम मुझे भी दे सकती हो, प्लीज, क्योंकि तुमारे पास बहुत है, हाँ, प्लीज, हमें के बल एक आख दे दो, माफ करना, लेकिन मेरे पास कुछ नह कर रहा है, सिर्फ एक चिप, यहाँ देखो, क्या तुमने कभी चिप्स के सौ पैक देखे है, मैं देख रही हूं कि कोई बदकिस्मत है, वो पक्का है, मैं उस चिप को उठा भी नहीं पा रही, वो क्या करने वाली है, मुझे एक मैगनिफाइंग ग्लास चाहिए, इसकी से मैं आखिर कार खा पाऊंगी, हुरे, मैं चिप्स लेने में काम्याम रही, मैं जितना हो सके, खुशी को बढ़ाने की कोशिश करूँगी, लगता है उसका हो गया, इतनी चल दी, यह और भी अच्छी बात है, अब मेरी बारी, कितना कसकर लगा है यढ़कन, मैं इसे खोल नहीं पारी हूँ, चलो खुल जाओ, लगता है कोई भूखा रहने वाला है, नहीं, मैं ऐसा होने नहीं दूगी, मैं कैसे भी यह कैन खोल लोगी, देखो मैंने कर लिया, तुमने इसे फैंका क्यों, तुम्हें दिखाने के लिए कि मैं क्या कर सकती हूँ, वा, मस, यह सच म काफी कूम था, बिल्कुल, मैं तो चीप्स खाने में माहिर हूँ, ओ, मेरा सेर, यह सब कुछ ऐसा गूम क्यों रहा है, शायद उसे और प्रैक्टिस करने की जरुवत है, यह उसका स्टाइल है, ठीक है, जब तक मैं अपने चीप्स खाती हूँ, उसे थोड़ा आराम करने हम बहुत अच्छे दोस्त है, याद है न, मेरे साथ शेयर करो, मेरा मतलब चीप्स से था, पैकेजिंग से नहीं, माफ करो, मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, ऐसा लगता है कि अच्छा समय नहीं है, कितना स्वादिस्ट है, मैं रूप नहीं सकती, अरे ध्यान से, त किसे काम नहीं चल सकता, ओ, कितना दर्द हो रहा है, आज तुम्हें सच में बहुत लखी हूँ, कितना खुश्मत हो, यह सही क्या, वो इसी के लायक थी, ब्रॉकली, क्या यह कोई मजाक है, और मेरे पास ब्रॉकली के बजाए किसी तरह की बीज है, और मैं इसके साथ क्या क करो, मुझे पता नहीं, ठीक है, ऐसे ही खाती हूँ, ओ, मैं यह नहीं चबा सकती, बिंगो, तुम क्या कर रही हो, मुझे लगता है, हमें इसे मिट्टी में लगाना चाहिए, अले हमें, हम पर इसको फेक ना बन करो, बस करो, मुझे गहरा घटा खोदना होगा, वरना पौ दालेंगे, लेकिन आभी तुम अपनी ब्रॉकली खाओ, ओ, इसकी महब भयानक है, मुझे सब्जी उसे नफरत है, वो इतने बिकार होते हैं, अच्छी बात है कि मुझे सबसे छोटा हिसा मिला, मुझे उमीदे कि मैं इसे निपढ़ सकती हूँ, मुझे तुरंट कोला पीन हाँ, ये बढ़ने लगा है, अरे वा, बिश्वास नहीं हो रहा है, वा, फिर शुरू हो जाओ, अपने खाने का मज़ा लो, मुझे पता नहीं था कि ऐसा होगा, काश मैंने ये नहीं होगाया होता, मुझे ब्रॉकली पसंद नहीं है, मुझे ब्रॉकली बिल्कुल पसंद खाना है, देखो, वहाँ एक चिडिया है, मेरा विश्वास कर लिया बेवकुफ होने, इनको उलू बनाना काफी असाल है, मैं दिखावा करूँगी कि मैंने सब कुछ खा लिया, लेकिन आसल में मैं इसे फैंक दोंगी, क्या तुम्हें लगता है तो मुझे बेवकुफ बन जाया है, मुझे धन्यवाद देने की जरुवत नहीं है, लगता है कि मेरे योजना फेल हो गई, उन्हें पता चल लिया, डिस्ट्रैक्ट मत हो, खाओ, स्कीचल्स, सुपर, सभी को बड़ा हिस्सा नहीं मिला है, कितने अफ्सोर्स की बात है, मेरे पास की मेल एक कैंडी है, लूजर, हसलो हसलो, मैं जानती हो कि क्या करना है, तुम्हें फोन की जरुवत क्यों है, तुम जल्दी समझ जाओगी, मैं अपनी कैंडी को थोड़ा बड़ा करूंगी, वाँ, मुझे नहीं पता था कि ऐसा कर सकते हैं, अभी में केवल एक कैंडी है, लेकिन कितनी बड़ी है, बहुत अच्छा, तो मुझे ये बहुत ज्यादा पसंद है, बहुत इस्वाधिस्ट है, मैं इस कैंडी को ना नहीं कहूंगी, बहुत बड़िया, अब तुम्हारी बारी है, चलो, मेरे पास भी बहुत अच्छी योजना है, मैं अपने मूह से कैंडी पकड़नूंगी, एकदम मिस कर दिया, कोई बात नहीं, ये तो कुछ भी नहीं था, मेरे पास तो और भी बेहतर आइडिया है, रुट जाओ, ये मेरी कैंडी है, मैं ये खुद खाऊंगी, किस रंग से शुरू करूं, इतने सारे है, इस से, या ये अच्छा होगा, हाँ, मुझे पता है कि क् या क्या है, मुझे अभी तक समझ नहीं आया, लेकिन वह स्पस्ट्रूप से कुछ करने के लिए तयार है, ये एक कमाल की लोटरी है, जो मुझे बताएगी कि मुझे क्या करना है, अंदर एक नारंगी कैंडी है, इसका क्या मतलब है, केवल एक चीज, अब मुझे पता है कि क्या चुनना है, मुझे नारंगी कैंडी चाहिए, अच्छा, उसका स्वात कैसा है, क्या तुम्हें ये पसंद है, बहुत, अब मेरे लिए माइनी नहीं रखता कि मैं अपनी कैंडी किस ओर्डर में खाऊं, तो शायद मैं तुम्हारी लोट में खेल सकती हूँ, वा, देख देखो, अंदर और भी कैंडी है, चलो हम दोस्त है, तो इसे शेर करें, ये एक बड़ी आइडिया है, मुझे कोई दिकत नहीं है, जितना मने ले लो, बहुत-बहुत धन्यवाद, स्वादेश्ट, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारा नया पुरसकार प्रस्तुत करती हूँ है ना ये बहुत प्यारा, अरे हाँ, बहुत प्यारी है, इधर आओ दोस्त, अरे वाह, क्या सर्प्राइज है, क्या हमें पूप ड्रॉ करना होगा, मिया तुम बहुत स्मार्थ हो, शाबास, चलो शिरू हो जाओ, ये अच्छा नहीं लग रहा है, मैं वास्ता में से ड्रॉ हूँ, हमें समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, लगता है कि मूँ से ड्रॉइंग करने से कहीं बहतर है, अपने पैरों से ड्रॉ करना, ये गंद कहां से आ रही है, ची मिया, बढ़िया है, मैंने पहले ही एक प्रतिदंदी का सफाया कर दिया है, अब ड्रॉइंग शुरू क पारी हूँ, हुर्य, आखिरकार हो गया, मैं जीत के बहुत करी हूँ, चलो शुरू करती हूँ, ओ, मेरा मारकर हो गया, वो कहां है, अब मैं कैसे ड्रॉइंग करूंगी, मुझे बिल्कुल वही रंग चाहिए, ठीक है, तूसरा शेड लेने की कोशिश करती हूँ, ओ, फिर यहाँ पूरी तरह से त्यार हूँ, शायद आपको यह पसंद आए, यह, बस ऐसा ही है, चलो देखे कि दूसरों के पास क्या है, मैंने बहुत कोशिश की है, मैं देख रही हूँ, बहुत अच्छा किया, क्या समय हुआ है, ऐसा लगते है, जिससे में जादस हो गई थी, ओ, दिखाने का समय हो गया है, यह, सही नहीं है, मुझे सब समझ में आ रहा है, केट हार गई, अरे नहीं, गलती मेरी नहीं थी, मिया की बज़े से मैं बेहोस थी, क्या मुझे इसे अभी खाना पड़ेगा, ओ, यह कितना घिनोना लग रहा है, मुझे नहीं पता मैं इसे कैसे मुँ में डालू, मैं कम से कम चाटने की कोशिश करती हूँ, ओ, कितना मीठा है, यह चौकलेट पेस्ट है, मैं इसे सुबह से शाम तक खाने के लिए तयार हूँ, स्वादिश, ला जुबाव, छी, तुम यह क्या कर रही हो, बस करो, हमें देखकर घीन आ रही है, तुमें बिलकुल अंदाजा नहीं कि कितना स्वादिश्ट है, मुझे उल्टी आ रही है, छी, शायद तुम भी इसे खाना चाहती हो, नहीं, और यह रही एक और प्यारी, वा, कितनी सुदर बिल्ली है, बहुत प्यारी, बैच जाओ बेबी, जब तक लड़किया अपना काम कर रही हमें इंजार करना होगा, वैसे तुम लोगों को इस बार सीधे अपने चेरे पर ड्रॉ करना है, तो फिर शुरू हो जाओ, यह प्यारी बिल्ली मेरी होगी, बस तुम देखना, हम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने है, मुझे लगता है, कैट मेक अप मुझ पर बहुत सू कर रही हो, आशा करती हो कि ड्रॉइंग मुझ पर भी अच्छा लगे, वैसे भी तुम्हारे जीतने का कोई चांस नहीं है, इसलिए रिलाक्स, मैं आइने में देखकर ड्रॉइंग करूँगी, इससे कितना आसान हो गया, अब मुझे लिच चुत रूप से कोई हराने ही पा क्यों पसंद नहीं होगा, तुम आइने में देखकर कर रही हो, यह सही नहीं है, तुमने मुझे धक्का क्यों दिया, देखो क्या हो रहा है, यह सही नहीं है, हाँ वो तो है, हमें उसे सबक सिखाना होगा, ताकि वह आगे से कोई नियम ना तोड़े, केट, तुमने हमें ऐ ऐसा मत करो, रूको, मिया प्लीज, मेरी ड्राइंग बरबाद हो गई, ऐसा तुमने क्यों किया, आखिर मैंने कितनी मेहनत की थी, पर आप तुम आगे कभी नियम नहीं तोड़ोगी, ऐसा लग रहा है कि मिया अभी जीत को लेकर पहले से ही आस्वस्थ है, मुझे ये पसल नह है, हे मिया, क्या मैं तुम्हारा ध्यान हटा सकती हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हारा ड्राइंग किसी वज़े से उतना अच्छा नहीं लग रहा है, पर परेशान मत हो, मैं तुम्हारी मदद करूँगी, अब हम इसे ठीक करेंगे, ये क्या हो रहा है, क्या कर र और भी बुरा है क्या सच में? पर यह सब जैनिफर नहीं किया है तुमने मुझे दोखा दिया मुझे समझनी आ रहा है कि वहां क्या हो रहा है ऐसा लगता है कि चुड़ने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है जैनिफर जीत गई है अच्छा, तो उसके पास जाओ ओरे, मैं जीत गई मेरी प्यारी बिल्ली, इधर आओ मैं तुम्हे प्यार करूंगी, सहलाओंगी ओ, मुझे इतनी चीक्यों आ रही है लगता है जैनिफर को बिल्ली के फर से अलर्जी है यह अच्छा ही है, हम यह प्यारी बिल्ली को ले सकते है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है जाओ थिड़ा आराम कर लो वाँ, इतनी सारे सॉस तुम्हे समझ आ गया है कि तुम्हें किस से ड्रॉ करना है और अब समय आ गया है तुम्हें दिखाने के लिए कि क्या ड्रॉ करना है ओ, बड़ी कच्ची मचली मुझे नहीं लगता कोई से पाना चाहता है तुम सब कोई से ना पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी हो भी तुम्हारे सामने सॉस है सभी को मेरी और से शुब कामना है मैं आखिरी तक लड़ने के लिए तयार हूँ तुम अकेली नहीं हो मिया यह क्या हो रहा है जैनिफर, यहां देखो तुम मेरे चेहरे पर कच्रा फैक रही हो ओ, माफ करना मुझे नहीं लगा था कि यह ऐसे होगा यह बहुत बुरा है आशा करती हूँ कि तुम में से कोई मुझे आगे परिशान नहीं करेगा यह ड्रॉइंग करने का समय है चलो देखे कि यहां क्या है हाँ, क्याचप, बहुत अच्छा लग रहा है यह पेपर पर अच्छे से लग रहा है शायद मैं इसका इस्तेमाल करूँगी और मुझे तो पीला जादा पसंद है मैं इसके साथ शुरू करूँगी देखो कितना सुन्दर लग रहा है बिल्कुल जैसा होना चाहिए वैसे इने बनाने में बहुत अच्छा लग रहा है अपसो सौस इतनी जल्दी खत्म हो गया मुझे कोई और लेना होगा यह मस्टाड एक दम सही रहेगा थोड़ा अलग शेड है लेकिन मुझे यह पसंद है और मैं बीच में कैचप डालूँगी बढ़िया कलर कॉंबिनेशन कोई यह नहीं कह सकता कि यह बुरा है वाँ, मिया की ड्राइं नगबत तयार है हाँ, मेरा ज़्यादा काम नहीं बचा है बस पिनिशिंग टच लगता है मैं पीछे हूँ मुझे जल्दी करना होगा मैं जानती हूँ मैं एक ही बार में सभी सॉस की साथ पेंट करूँगी इससे मेरा समय बचेगा लेकिन मैं कितने स्वादिस्ट लग रहे है मैं अपने आपको रोप नहीं पा रही हूँ मुझे कम से कम थोड़ा टेस्ट करना होगा बहुत स्वादिस्ट है रुकना ना मुम्किन है मुझे और सॉस चाहिए मुझे बहुत खाने का मन है तुम क्या कर रही हो जैनिफर अपने आप पर नियंतरन रखो नहीं तो तुमारे पास ड्राइंग करने के लिए कुछ नहीं बचेगा बस मेरा हो गया आरे नहीं सारे बचे हुए सॉस मेरी ड्राइंग के ठीव उपर गिर गया यह बुरा हुआ मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती लेकिन समय समाब्थ हो रहा है मैं इसके बारे में पूरी तरह से बूल गई थी बस रुक जाओ स्वादेश्ट आरे नहीं मैंने कुछ भी ड्राइंग नहीं किया है मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ यह अची बात नहीं है मिया के ड्राइंग बहुत सुन्दर है मैं पक्का हार जाओंगी हालक कि यह अभी खत नहीं हुआ है माफ करना मेरी ड्राइंग पर सॉस गिर गया था जबकि कोई देख नहीं रहा है चित्रों को जल्दी से बदन लेना चाहिए आओ देखे कि दूसरों के पास क्या है यह मेरे मशली है क्या यह वाकई खुबसूरत है अब इसके बारे में क्या कहूँ आपको मेरी ड्राइंग कैसी लगे यह सादा कागज है मुझे यह गंद पसंद नहीं है भयानक बद्बू आ रही है अब तुम कुछ नहीं कर सकती तुम्हें यह खाना पड़ेगा मेरे पास एक शानदार योजना है क्या होगा अगर इस मशली को पकाते है मुझे लगता है यह तब और भी स्वादिश चोगा यह पता चला कि बड़नर को सम्हालना इतना असान नहीं है माफ करना आजानी फरिया गलती से हो गया लेकिन सचका हो तो तुम्हें वह मिला जिसके तुम हगदार थी अब बाते बहुत हो गई चलो मेरे मशली को ठीक से पकाते है वाह, कितना स्वादिश लग रहा है मैं इसे ना नहीं कहूंगी अरे वाह, मैं भी इसे खाना चाहती हूँ अब देर हो गई है तुमने इस मशली को मूँस तक पहुचाने के लिए काफी प्रयाश किया कितना मुलायम कभी कभी ड्राइंग करने की छमता हमारे जीवन को बहुत प्रभावित करती है इसलिए हमारा कहना है कि आप अपनी इस कला को और अधिक निखारे गुड लग जल्दी फिन मिलते हैं